Hello guys, Reborn As A Villain के 154 एपिसोड में आप सभी का welcome. आपका बहुत बहुत दिल से शुक्रिया कि आपने चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक किया है। और जो लोग भी वीडियो देखने के लिए आए हैं, प्लीज गाइस आप लोग वीडियो को देखिए, एंजॉय करिए। अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन वीडियो अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर करके जाइएगा। अब देखते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है चैन वुजिन उस बॉस को अपने पास में ला के कहता है, मैं जो चाहता हूँ। और उसकी ये बात सुनने के बाद में बॉस बहुत ज्यादा घबरा जाता है और उसके फेस से पसीना निकलने लगता है। फिर चैन वुजिन बॉस से एक क्रीपी स्माइल देते हुए कहता है, मैं आपके लिए ये चाहता हूँ कि आप हमेशा जीवित रहें। इस चीज को सुनने के बाद में जो बॉस होता है उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि इसका कहने का मतलब क्या है। फिर बॉस की स्पिरिट चैन वुजिन से कहती है, प्लीज मुझे माफ कर दीजिए, मुझ पर दया करो, मैं जानता हूँ कि मैंने गलती की है, लेकिन मुझ पर रहम करो तुम। चैन वुजिन बॉस की ये बात सुनने के बाद में अगल बगल इधर उधर देख रहा होता है, कुछ ढूंढ रहा होता है और तभी चैन वुजिन बोलता है, हाँ मैंने आपसे कहा था कि मैं अपनी जवान का पक्का इंसान हूँ, मैं इसे वापस नहीं लूंगा, इसीलिए मैं हमेशा आपको जीवित रखूंगा। और ये कहने के साथ में तुरंत चैन वुजिन थोड़ी दूर पर जाके वहाँ पे बैठ जाता है, कुछ ढूंढने लगता है और तभी वहाँ पे ढूंढते हुए कहता है, अब जब आपकी सोल पूरी नहीं रही तो आप अपनी सोल का यूज करके फिर से रेइंकार्नेशन या कल्टीवेशन नहीं कर सकते हैं। उसकी ये बात सुनने के बाद में वो जो बॉस होता है वो और ज्यादा घबरा जाता है। फिर चैन वुजिन थोड़ी देर बाद उसके पास में आकर उससे कहता है, आपकी सोल दो घंटे से भी कम समय में पूरी तरह से नष्ट हो जाएगी। जब बॉस ये चीज सुनता है तो बहुत ज्यादा घबरा जाता है और चैन वुजिन से बोलता है, प्लीज प्लीज मुझे कोई रास्ता दिखाओ तुम, प्लीज मेरी जान बचा लो, मैं मरना नहीं चाहता हूँ। बॉस की ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन उसकी तरफ इशारा करते हुए बोलता है, इस बात को याद रखना तुम अब, क्योंकि तुम ही ने मुझसे विनती करी है बचाने के लिए। चैन वुजिन की ये बात सुनने के बाद में बॉस बहुत ज्यादा खुश हो जाता है, चलो ठीक है, इसने कोई रास्ता तो निकाला मेरे लिए। फिर चैन वुजिन अपना राइट हैंड आगे निकाल के बड़े सीरियस लुक देते हुए कहता है, इस संसार की हर एक चीज में एक सोल है, फिलहाल मैं बस आपके लिए इतना ही कर सकता हूँ कि आपकी सोल को किसी दूसरे प्राणी के शरीर में डाल दूं। चैन वुजिन की ये बात सुनने के बाद में जो बॉस होता है वो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और बड़े एक्साइटेड होते हुए कहता है, मेरा जीवन आपने बचा लिया, उसके लिए thank you, मैं आपकी इस मदद को कभी नहीं भूलूंगा। फिर ये कहने के बाद में वो अपने मन में सोचता है, मुझे बस इतना चाहिए, मुझे बस जिंदा रहना है, इसमें कोई शक नहीं है, ब्रोकन मून सेक्ट से कुछ लोग आएंगे यहाँ पर और मुझे बचाएंगे। फिर बॉस अपने कमीनेपन में वापस आते हुए अपने मन में बड़े इविल ख्याल के साथ कहता है, उसके बाद मैं अपना बदला लूंगा और इस अपमान का सौ गुना बदला तो मैं वापस करूंगा, नहीं नहीं हजार गुना वापस करूंगा तुमको मैं। जब बॉस ये सब अपने मन में सोच ही रहा होता है तभी चैन वुजिन बहुत सीरियस लुक देते हुए कहता है, हम्म चलो ठीक है, फिर मैं आपके लिए कुछ करता हूँ। और ये कहने के साथ में ही चैन वुजिन अपने हाथ से एक छोटा सा पत्थर बाहर निकालता है और उसको निकालते हुए कहता है, इस वस्तु को देखो जिसे मैंने तुम्हारे लिए रेइंकार्नेशन के लिए चुना है, क्या ये तुम्हें देखने में मस्त लगा? <laughs> उस चीज को देखने के बाद में जो बॉस होता है उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और तभी वो चैन वुजिन से बोलता है, क्या क्या ये पत्थर का टुकड़ा एक खजाना है? इसने अपनी पावर को कितनी गहराई से छिपाया है, यह बिल्कुल एक नॉर्मल चट्टान की तरह दिखता है। बॉस की ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन स्माइल करते हुए कहता है, हाँ हाँ ये एक नॉर्मल चट्टान का टुकड़ा ही है जो मैंने तुम्हारे लिए चुना है। चैन वुजिन की ये बात सुनने के बाद में जो बॉस होता है वो तो एकदम शॉक्ड हो जाता है, अरे ये क्या बोल रहा है। फिर चैन वुजिन उस पत्थर के टुकड़े को दिखाते हुए बॉस से कहता है, मैंने आपसे कहा था कि इस संसार की हर एक वस्तु में सोल होती है, यहाँ तक कि एक पत्थर के टुकड़े में भी एक सोल होती है। इस चीज को सुनने के बाद में जो बॉस होता है वो तो एकदम सदमे में चला जाता है, उसको झटका लग जाता है। और तभी चैन वुजिन उस पत्थर की खूबियां बताते हुए कहता है, इस दुनिया में कोई भी चीज रॉक से अधिक समय तक जीवित नहीं रह सकती है। आपके पास ये कितना बड़ा अवसर है कि आप हमेशा जीवित रहेंगे। चैन वुजिन की ये बात सुनने के बाद में दोस्तों जो बॉस होता है वो बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है, खिसिया जाता है बहुत तेजी से और तभी चिल्लाते हुए कहता है, क्या तुम मेरे को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हो? क्या मैं तुमको चूतिया दिखाई दे रहा हूँ? जब वो बॉस खिसिया ही रहा होता है तभी चैन वुजिन उसको पकड़ लेता है। बॉस को अपने हाथ में पकड़ने के साथ में दूसरे हाथ में उस पत्थर को ले लेता है और तभी अपनी स्किल को एक्टिवेट करते हुए कहता है, five elemental circle, five earth possession. फिर दोस्तों हमको दिखाया जाता है जब चैन वुजिन ने उसकी सोल को पकड़ा होता है उस पत्थर में डालने के लिए, तभी जो बॉस होता है वो बहुत ज्यादा गिड़गिड़ाने लगता है। चैन वुजिन से बोलता है, प्लीज मुझ पर दया करो, मैं अभी भी आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल हूँ, मेरी मदद करो। लेकिन अपना लौंडा चैन वुजिन, उसने पहले ही कहा था कि मैं तुझको बहुत गंदी मौत दूंगा। जब वो ये कह ही रहा होता है तभी चैन वुजिन अपने स्किल को यूज करते हुए उस पत्थर के साथ में उसकी सोल को मर्ज करना स्टार्ट कर देता है, जिस कारण से वहां पे खूब ढेर सारी स्पिरिचुअल पावर निकल रही होती है। फिर दोस्तों कुछ समय बाद का सीन दिखाया जाता है, चैन वुजिन उस पत्थर में उसकी सोल को मर्ज करने के साथ में बड़े इविल लुक देते हुए कहता है, आपकी पांचों इंद्रियां अभी भी आपके अंदर मौजूद हैं, लेकिन अब आप एक चट्टान से जुड़े हुए हैं। जब आप भूखे हो तो आप कुछ नहीं खा सकते, या जब आप नींद में हो तो आप सो नहीं सकते। यही आपके लिए सजा है आपकी। जो हरकत आपने उस बच्ची के साथ किया था उसकी सजा यही है आपके लिए। और ये कहने के साथ में फिर से अपना चैन वुजिन कूल गाय उसके पत्थर को लेता है और पीछे ऐसे ही फेंक देता है दोस्तों, और फेंकते हुए कहता है, जब तक आप एक पत्थर के रूप में हैं तब तक आपकी आत्मा भी जीवित रहेगी। आपने अपने लिए अनंत जीवन प्राप्त कर लिया है, अब अब आप नहीं मर सकते हैं। <laughs> और ये कहने के साथ में दोस्तों जो डार्क एसोसिएशन का जो बॉस होता है उसकी बॉडी जो पड़ी होती है, चैन वुजिन उसकी बॉडी की तरफ जाते हुए कहता है, अब उसकी बॉडी को सर्च करने और देखने का समय आ गया है कि उस लीडर के पास में क्या मस्त खजाने रखे हुए हैं। फिर चैन वुजिन उसकी बॉडी के पास में आ जाता है और उसकी बॉडी को चेक करते हुए कहता है, इसके पास स्नेक लेदर वाले कपड़े हैं जो सिटी लॉर्ड के पास में वापस ले जाना काफी अच्छा होना चाहिए। और ये देख ही रहा होता है तभी एकदम से कोई कहता है, वहीं रुक जाओ, ऐसा मत करो तुम। ये आवाज सुनने के बाद में चैन वुजिन थोड़ा सा शॉक्ड हो जाता है, अरे एकदम से किसने बोला ये बात को? फिर चैन वुजिन जैसे उसके कपड़े को निकाल रहा होता है तभी एकदम से एक हैंटर आता है और चैन वुजिन के ऊपर पड़ने वाला होता है। चैन वुजिन उस चीज को देखने के बाद में शॉक्ड हो जाता है और तभी कहता है रुक जाओ, ऐसा मत करो। और तभी दोस्तों हमको दिखाया जाता है दूसरी साइड से एक मस्त लल्लन टॉप बलून वाली लड़की आ रही होती है जिसके मस्त मस्त बलून होते हैं और वो अपने हैंटर से चैन वुजिन के ऊपर अटैक करते हुए कहती है ब्रोकन मून सेक्ट के आउटर एल्डर को मारने की आपकी हिम्मत कैसे हुई। और ये कहते हुए वो आगे बढ़ रही होती है चैन वुजिन को मारने के लिए। फिर चैन वुजिन के ऊपर अटैक करते हुए कहती है और मारने के बाद में आप उसके शरीर से सारे कपड़े भी उतार रहे हैं, ये कितनी घिनौनी बात है। फिर हमें कुछ समय बाद का सीन दिखाया जाता है। वो जो लड़की आई होती है चैन वुजिन की तरफ इशारा करते हुए कहती है मैं उसकी डेकन हूँ ब्रोकन मून सेक्ट से झे जियोमो, तुम जो कर रहे हो उसे रोको, तुम ठरकी इंसान, तुम मरे हुए इंसान के साथ में ऐसा घिनौना काम कैसे कर सकते हो। <laughs> उसकी ये बात सुनने के बाद में दोस्तों चैन वुजिन के तो पसीने छूट जाते हैं कि मतलब ये कहना क्या चाहती है। और तभी चैन वुजिन इधर उधर देखने लगता है कि किसी और को तो नहीं कह रही है ये। फिर चैन वुजिन जो ब्लैक डार्क एसोसिएशन का जो बॉस होता है उसके कपड़े देख रहा होता है कि उसी के हाथ में होते हैं। और तभी चैन वुजिन उसको देख के घबराते हुए कहता है ये मैंने नहीं किया, ये जो है ये गलत फहमी है, ये मेरी गलती नहीं है। चैन वुजिन की ये बात सुनने के बाद में वो जो लड़की आई होती है उसके मस्त बलून होते हैं, वो एकदम से गुस्सा आ जाती है और गुस्साने के साथ में ही चैन वुजिन के ऊपर फिर से हंटर से अटैक करते हुए कहती है ब्रोकन मून सेक्ट के लोगों को इस तरह से बेइज्जत नहीं किया जाएगा, यहाँ तक कि अगर वो मर भी गए हों मैं आपके इस घिनौने काम को पूरी दुनिया में फैलाऊंगी कि आप कितने ठरकी और बदतमीज इंसान हैं। और ये कहने के साथ में वो लड़की चैन वुजिन के ऊपर अपने हैंटर से अटैक करते हुए अपना एक स्किल कहती है water spirit seven phantasm wisp breaker. और उसके ये कहने के साथ में जो उसका हैंटर होता है चैन वुजिन की तरफ बढ़ जाता है अटैक करने के लिए। जैसे चैन वुजिन के पास में उसका हैंटर आता है उस पर लगने के लिए, तभी चैन वुजिन उसके हैंटर को अपने हाथ से पकड़ लेता है। उसके हैंटर को अपने हाथ से पकड़कर खूब कस के अपनी तरफ घसीटते हुए कहता है ब्रोकन मून सेक्ट को कैंगशन ने हमेशा से धोखा दिया है, क्या तुम लोग को मालूम नहीं है? मैं वास्तव में आपको बचाना चाहता था, या देखते हुए कि आप कितनी सुंदर हैं और इतनी कल्टीवेशन तक यहाँ तक पहुँचना बहुत कठिन काम है, इसी चीज को देखते हुए मैं रुक गया। और ये कहने के साथ में चैन वुजिन गुस्से में आ जाता है और उसका जो हैंटर होता है उसको पकड़ता है, खूब कस के अपनी तरफ घसीट लेता है। जिस चीज को देखते हुए लड़की शॉक्ड हो जाती है और तभी चैन वुजिन कहता है लेकिन मुझे यह एक्सेप्ट नहीं होगा कि कोई मुझे समलैंगिक कहेगा। चैन वुजिन ने इतनी कस के उसके हैंटर को घसीटा होता है दोस्तों, दिखाते हैं जो उसका हैंटर होता है उसके हाथ से छूट जाता है और इस चीज को देखने के साथ मुझे लड़की होती है बहुत ज्यादा घबरा जाती है। और साथ ही हमको दिखाते हैं वो लड़की सीधे अपने हैंटर के हाथ से एकदम से छूटने के कारण जमीन पे गिर रही होती है। और दोस्तों जैसे वो जमीन पे गिर रही होती है तभी वो एकदम से अपने आप को किसी तरीके से कंट्रोल कर लेती है। और दोस्तों सच्ची बताना ये जो पोज है, ये जो लुक है, देखने में बहुत हॉट और सेक्सी लग रहा है ना, मेरे को मस्त लगा एकदम। आप बताइएगा जरूर कमेंट में।
और तभी वो लड़की वहाँ पे अपने आप को संभालते हुए कहती है, हमें सच्चाई तब पता चलेगी जब मैं तुम्हें अपने सेट के लीडर के पास पहुंचाऊंगी। उस लड़की की ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन उसकी तरफ देख के स्माइल करते हुए कहता है, सेक्ट लीडर, मैं पहले ही कैंगशन को मार चुका हूँ, तो तुम किस सेक्ट लीडर की बात कर रही हो? चैन वुजिन की ये बात सुनने के बाद में जो लड़की होती है वो एकदम से गुस्सा आ जाती है और गुस्से में कहती है, सेक्ट लीडर ने कल ही हमें ऑर्डर भेजा है, तो तुम इस तरह से झूठ बोलना बंद करो मुझसे। उस लड़की की ये बात सुनने के बाद में चैन वुजिन एकदम से शॉक्ड हो जाता है और तभी कहता है, हम्म, ये कैसे हो सकता है, मैंने अपने इन्हीं हाथों से उसको मारा है, तो मैं इस चीज को कैसे मान सकता हूँ कि उसने आदेश दिया होगा। हेलो गाइस, आई होप कि आपको एपिसोड देखने में मजा आया होगा। अगर आपको एक्सप्लेनेशन वीडियो देखने में अच्छी लगी है तो प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट करके बताएं मुझे कि आपको एपिसोड देखने में कैसा लगा। Thank you for watching my video, love you all.